हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Indian exam maker पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं BSF TRADMANS 2023 के जीके जीएस के ऐसे अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके अंतिम पाँच दोनों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। दोस्तों इसी तरीके से डेली की डेली प्रैक्टिस जरूर देखना, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके लोगों के लिए एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों, अब ज़्यादा समय बर्बाद ना करते हुए आज की क्लास को करते स्टार्ट। और हाँ दोस्तों, ये क्लास खत्म होने के बाद आपको ये PDF Telegram group Indian exam maker पर मिल जाएगी, वहाँ से जाकर आप लोग ये पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए क्लास को करते स्टार्ट। क्वेश्चन नंबर वन, नानावती आयोग कब नियुक्त किया गया? ऑप्शन ए उन्नीस सौ चौरासी में, उन्नीस सौ चौरानवे में, उन्नीस सौ निन्यानवे में, या फिर ऑप्शन डी दो हज़ार दो में। तो बताइएगा दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी दो हज़ार दो में। दोस्तों नानावती आयोग दो हज़ार दो में नियुक्त किया गया था। क्वेश्चन नंबर दूसरा, भारत के आर्थिक सुधार का जनक किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए जवाहरलाल नेहरू को, option B Indira Gandhi, option C Manmohan Singh, या फिर option D PV Narasimha Rao. तो दोस्तों इसका सही आंसर बताइएगा क्या होगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी मनमोहन सिंह। दोस्तों भारत में आर्थिक सुधार का जनक मनमोहन सिंह को माना जाता है। क्वेश्चन नंबर तीसरा, न्यायमूर्ति यू सी बनर्जी आयोग गठन किया गया। ऑप्शन ए दो हज़ार दो के गोधरा घटना की जांच के लिए, या फिर ऑप्शन बी सिख दंगों की जांच के लिए, चारा घोटाला की जांच के लिए, या फिर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए दो हज़ार दो के गोधरा घटना की जांच के लिए। क्वेश्चन नंबर चौथा, नौकरशाही का कार्य है। ऑप्शन ए सरकार की नीतियों को लागू करना, ऑप्शन बी प्रशासन चलाना, या ऑप्शन सी मंत्रियों की सहायता करना। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी। दोस्तों ये ओ ए बी सी ये तीनों सही हैं। दोस्तों ये नौकरशाही का कार्य है। क्वेश्चन नंबर पांचवा, सीमा सुरक्षा बल की स्थापना कब की गई? दोस्तों ये आपकी बीएसएफ की पूछी जा रही है कि आपकी बीएसएफ की स्थापना कब की गई। दोस्तों इसी को बोलते हैं हिंदी में सीमा सुरक्षा बल। तो दोस्तों बताइएगा इसका सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए उन्नीस सौ पैंसठ में। दोस्तों सन उन्नीस सौ पैंसठ में बीएसएफ की स्थापना की गई। क्वेश्चन नंबर छः, नेवल एयर स्टेशन गरुड़ कहाँ पर स्थित है? Option A New Delhi, option B Cochin, option C Chennai, या फिर ऑप्शन डी देहरादून। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी कोचीन में। क्वेश्चन नंबर सात, भारत डायनामिक्स लिमिटेड केंद्र कहाँ स्थित है? कलकत्ता, हैदराबाद, चेन्नई, या फिर ऑप्शन डी दिल्ली। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी हैदराबाद में। दोस्तों ये आपका भारत डायनामिक्स लिमिटेड केंद्र हैदराबाद में स्थित है। क्वेश्चन नंबर आठ, कौन सा देश जी सेवन का सदस्य नहीं है? Option A Bharat, Germany, Japan, या फिर ऑप्शन डी कनाडा। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए भारत। दोस्तों ये जो भारत है अपना देश, ये जी सेवन का सदस्य देश नहीं है। क्वेश्चन नंबर नौ, चीन की समाचार एजेंसी का क्या नाम है? Option A China News, China Times, option C China New China New Agency या फिर option D New China Report. तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा option C New China New Agency. दोस्तों ये चीन की समाचार एजेंसी का नाम है। क्वेश्चन नंबर दस, किस देश की सरकार रिपोर्ट को येलो बुक कहा जाता है? Option A France, Britain, Italy या फिर ऑप्शन डी जर्मनी। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए फ्रांस। दोस्तों फ्रांस देश की सरकार रिपोर्ट को येलो बुक कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, भारत के प्रथम विधि विश्वविद्यालय की स्थापना अगस्त अठारह सौ सतासी में कहाँ हुई थी? Option A Trivandrum, option B Ahmedabad, Bengaluru या फिर ऑप्शन डी नई दिल्ली। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी बेंगलुरु में। क्वेश्चन नंबर बारह, निम्नलिखित में से किस विदेशी नागरिक को भारत रत्न प्रदान किया गया है? Option A Nelson Mandela, option B Bill Clinton या फिर ऑप्शन सी एडोल्फ हिटलर या फिर ऑप्शन डी बोरिस येल्त्सिन। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए नेल्सन मंडेला को। क्वेश्चन नंबर तेरह है, पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? ऑप्शन ए पत्रकारिता, विज्ञान, खेल या फिर ऑप्शन डी टेनिस। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए पत्रकारिता। दोस्तों ये पुलित्जर पुरस्कार पत्रकारिता के क्षेत्र में प्रदान किया जाता है। क्वेश्चन नंबर चौदह, राधा मोहन कप का संबंध किस खेल से है? Option A polo, option B football, option C cricket या फिर ऑप्शन डी टेनिस। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए पोलो। दोस्तों ये राधा मोहन खेल का संबंध पोलो से है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, पुस्तक नाइनटीन एंड फोर किसके द्वारा लिखी गई है? Option A R K Narayan, Khushwant Singh, George Orwell या फिर ऑप्शन डी कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी जॉर्ज ऑरवेल के द्वारा। क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्न में से कौन संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद की का स्थायी सदस्य नहीं है? Option A Germany, France, Great Britain या फिर ऑप्शन डी चीन। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए जर्मनी। दोस्तों ये जर्मनी संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य नहीं है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, आसियान किसके लिए है? तो दोस्तों बताइएगा इसका सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका option C Association of South East Asian Nations. दोस्तों ये आसियान इसी के लिए है। क्वेश्चन नंबर अठारह, भारत में एक समय पश्चिम बंगाल और आंध्र प्रदेश में समित नक्सलवाद अब इस राज्यों में भी फैल चुका है। तो दोस्तों इसका सही आंसर बताइएगा क्या होगा, किन किन राज्यों में फैल चुका है। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए उड़ीसा, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार। दोस्तों अब इन राज्यों में भी आपका नक्सलवाद फैल चुका है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, इन देशों में से कौन सा एक देश जी सेवन का समूह का सदस्य नहीं है? Option A France, option B Italy, option C Spain या फिर ऑप्शन डी जर्मनी। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी जर्मनी। दोस्तों ये जो जर्मनी है ये आपका जी सेवन समूह का सदस्य नहीं है। क्वेश्चन नंबर बीस, लिट्टे किसके लिए है? Option A Lankan Tigers of Tamil Eelam. तो दोस्तों इसका सही आंसर बताइएगा क्या होगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा option B Liberation Tigers for Tamil Eelam. दोस्तों लिट्टे इसके लिए ही है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, जी पंद्रह है। तो दोस्तों ये जी पंद्रह क्या है? दोस्तों इसका सही आंसर आप लोग जल्दी से बताइएगा क्या होगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी, विश्व के विकासशील देशों का संगठन। दोस्तों ये जो जी पंद्रह है ये आपके विश्व के विकासशील देशों का एक संगठन होता है आपका जी पंद्रह, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बाईस, तो दोस्तों इसका है कि 123 समझौता इन देशों से संबंधित है। किन देशों से है? भारत अमेरिका या फिर भारत रूस, भारत पाक या फिर ऑप्शन डी भारत चीन। तो दोस्तों आपका सही आंसर बताइएगा क्या हो सकता है। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए भारत अमेरिका। दोस्तों ये 123 यानी कि 1 2 3 समझौता भारत और अमेरिका देशों से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर तेईस, भारत में चलित न्यायालय इनका मानस पुत्र है, किनका है? ऑप्शन ए न्यायमूर्ति Bhagwati, option B Shri Rajiv Gandhi, option C doctor APJ Abdul Kalam या फिर ऑप्शन डी श्रीमती प्रतिभा पाटिल। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका option C doctor APJ Abdul Kalam. दोस्तों भारत में चलित न्यायालय डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का मानस पुत्र है। क्वेश्चन नंबर चौबीस, भारत अमेरिका परमाणु संधि के संबंध में अमेरिका का कौन सा कानून विवादास्पद बना? Option A Kissinger act, option B Hyde act, option C Monroe act या फिर ऑप्शन डी बुश एक्ट। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका option B Hyde act. Question number पच्चीस, नई मुद्रा यूरो किस वर्ष में प्रारंभ की गई? उन्नीस सौ छियानवे, सोलह सौ सड़सठ, उन्नीस सौ अट्ठानवे या फिर ऑप्शन डी उन्नीस सौ निन्यानवे। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी उन्नीस सौ निन्यानवे में। दोस्तों नई मुद्रा यूरो उन्नीस सौ निन्यानवे वर्ष में प्रारंभ की गई थी। तो दोस्तों ये थी आपके आज के BSF TRADMANS 2023 के GK GS की अति महत्वपूर्ण 25 प्रश्न की क्लास। तो दोस्तों ये सभी क्वेश्चंस आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए आशा करते हैं कि आपने इस क्लास को बहुत ही अच्छे से पढ़ा होगा। और दोस्तों इनकी प्रैक्टिस करने के लिए पीडीएफ आपको Telegram group Indian exam maker पर मिल जाएगी, वहां से जाकर आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। और दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर देना, जिससे कि अगली वीडियो क्लास की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके।